चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार में Labrador मिल रहा है। काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि मेरे पास आ जाओ, चार हज़ार में Labrador देता हूँ, पाँच हज़ार में दे देता हूँ, लेकिन उसका रियल ट्रूथ आपको आज जानने मिलेगा। साथ साथ अगर आपको मिल रहा है और कहीं से प्योर भी मिल गया तो उसकी भी मैं वजह बताऊँगा। तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं Labrador retriever की प्राइस क्या है, उनको अगर आप घर में लाते हो तो monthly expeneses कितना हो सकता है, उनकी डीवॉर्मिंग, वैक्सीनेशन का कितना खर्चा होता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने मिलेगा। एक बम्पर वीडियो है आपके लिए। तो इस वीडियो को अभी एक लाइक कर दीजिए। लाइक का टारगेट रखते हैं हम 800 लाइक्स, तो ये लाइक्स ज़रूर से कंप्लीट कर दीजिए। रोज़ वीडियो आपके लिए ला रहा हूँ मैं, तो इतना तो बनता है यार। तो चलिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। अब Labrador retriever एक one of the popular dog breed है, इसलिए इनकी डिमांड भी ज़्यादा होती है और काफ़ी लोग पसंद करते हैं। अब कोई भी नया ऑनर, चाहे वो फर्स्ट टाइम ले रहा हो, ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं हो, वो इस डॉग ब्रीड के साथ जा सकता है। आप चाहे तो किसी और से भी पूछ सकते हो, यूट्यूब पे भी कई सारे वीडियोस मिलेंगी, हमारी वीडियोस में भी देख सकते हो। कई बार हमने रिकमेंडेड किया अगर फर्स्ट टाइम के लिए जा रहे हो और फ्रेंडली डॉग ब्रीड जाना है तो Labrador के साथ भी आप जा सकते हो। कई और भी ब्रीड है जिनके साथ जा सकते हो, लेकिन Labrador उनमें से एक है। लेकिन कुछ लोग ये गलती कर देते हैं कि Labrador retriever को ले तो आते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता होता कि ये डॉग ब्रीड स्मॉल साइज़ के हाउसेज़ में नहीं रह सकती। ये डॉग ब्रीड का एवरेज वेट 29 से 36 केजी तक हो जाता है और उनकी हाइट 55 से लेकर 62 सेंटीमीटर तक हो सकती है। ये थोड़ी सी डिफरेंट हो सकती है मेल फीमेल में, लेकिन एवरेज इनके बीच में या फिर इनसे थोड़ा आगे पीछे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यही वजह है ये डॉग ब्रीड स्मॉल साइज़ के हाउसेज में नहीं रह सकती। इनको फ्रीली मूविंग स्पेस चाहिए होती है। ये मीडियम साइज़ के डॉग ब्रीड होते हैं, इसलिए स्मॉल हाउसेज में ये कंफर्टेबल नहीं रहते। साथ साथ अगर आप इन्हें अपार्टमेंट में रख रहे हो तो याद रहे इनको डेली वॉकिंग पे ले जाना ज़रूरी है। ये डॉग ब्रीड स्पोर्ट्स ग्रुप से बिलोंग करता है। ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं, एक्टिव होते हैं और आपने देखा होगा अगर आपके पास है या फिर किसी और के पास है तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं जब भी इन्हें बाहर जाना है। इन्हें घूमना भी काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है। इसलिए अगर आप अपार्टमेंट में रहते हो तो इनकी एक्सरसाइज पे ज़रूर से ध्यान दें, इनको घुमाने ले जाए। अगर आपके पास बैकयार्ड है या कहीं कुछ है तो चलेगा, वहाँ पे घुमा सकते हो आप, लेकिन नहीं है तो मेक श्योर आप इन्हें एक्सरसाइज थोड़ी ज़्यादा दें या फिर कोई गार्डन में ले जा सकते हो, वॉकिंग पे ले जा सकते हो। ये सब चीज़ें आपको ज़रूर से करनी होगी। As a first time owner काफ़ी सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आ जाती है कि वो सोचते हैं कि इनको ट्रेन कैसे करूँगा मैं, क्या होगा मेरा, मैं उसे सिखाऊंगा कैसे, एग्रेसिव हो गया तो क्या करूँगा। तो Labrador के केसेस में आपको ज़्यादा इतनी चिंता करने की ज़रूरत नहीं। आपको इनको बेसिक ट्रेनिंग दोगे आप कोई भी ट्रीट से तो भी ये सीख जाएंगे। यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल है मेरी, आप वो देख सकते हो। आपको ईजी गाइड मिल जाएगी, आपको खुद ही आप घर पे उन्हें ट्रेन कर सकते हो।
एग्रेसिव बिहेवियर ना आए, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले लोग ये पूछेंगे कि एग्रेसिव, ये डॉग ब्रीड एग्रेसिव भी होते हैं? हाँ होते हैं। अगर आप इन डॉग ब्रीड को एक जगह पे बांध के रखते हो, ये चिड़चिड़े हो जाते हैं। अगर आप इन पे हाथ उठाने की कोशिश करते हो ट्रेनिंग के वक्त, तो ये तो बिल्कुल ही नहीं करना, इससे बॉन्ड ही ख़राब हो जाएगा, डॉग ब्रीड एग्रेसिव बनेगा और जैसे ही अटैक करने की कोशिश करोगे आप उस पर, वो खुद आप पे अटैक करेगा। तो ये सब चीज़ें को आपको अवॉइड करना है। वो एक बेबी की तरह हमारे घर में आता है तो उसकी पूरी केयर करनी होगी, वो एक फैमिली मेम्बर है हमारा, तो उन्हें मारे बिल्कुल नहीं। पॉजिटिव री इन्फोर्समेंट यूज़ कीजिए, वो ज़रूर से सीखेगा। अब सबसे पहले मैं प्राइस की बात करूँ उससे पहले बता दूँ कि कुछ लोग बोलते कि सर मुझे चार हज़ार में मिल गया, पाँच हज़ार में मिल गया। तो अगर आपके पहचान में है वो इंसान या फिर जो ब्रीडर है उसने ब्रीडिंग आपके सामने की हो, आपको पता है दोनों मेल फीमेल दोनों डॉग प्योर है, लेकिन जो ब्रीडर है उसे इतना नॉलेज नहीं है, यानी कोई भी लोकल है या फिर आपके आजू बाजू पड़ोसी हो गए, उन्होंने ही ब्रीड किया है और वो आपको ऐसे ही पप्पी दे रहे हैं तो वो प्योर मिल रहा है, तो तीन चार हज़ार में दे रहे हैं, तो समझते हैं कि हाँ जान पहचान में थे या उन्हें इतनी नॉलेज नहीं कि ये इतने महंगे भी लेते हैं लोग। लेकिन अगर आपको कोई ब्रीडर बोल रहा हो जो काफ़ी पॉपुलर हो या फिर ज़्यादातर डॉग बेचता हो या फिर आपने उसे ज़्यादातर नहीं देखा होगा, न्यूली आया होगा या फिर कुछ टाइम से ही होगा, तो वो अगर आपको बेच रहा है और बोल रहा है कि ले जाओ मैं आपको पाँच फाइव थाउजेंड में या फिर फोर थाउजेंड या थ्री थाउजेंड में दे रहा हूँ, तो यकीन मत कीजिए इतनी ईजीली। अब कोई भी डॉग ब्रीड जो है अच्छे खासे पप्पी जो उसको ज़्यादा पैसे मिल रहे हो वो सस्ते में नहीं बेचेगा। सबसे पहले आपको अगर वो किसी ने लिया है तो उससे कंफर्म कर लेना है कि आपका बड़ा होके पता चलता है कई बार डॉग ब्रीड की वो प्योर है कि नहीं, क्योंकि Mix ब्रीड वो जो ब्रीडर होते हैं वो Mix ब्रीड आपको दे देते हैं। तो ये गलती आपको नहीं करनी, आपको सबसे पहले चेक कर लेना है। चेक नहीं कर सकते तो एक काम कीजिए, अगर आपको भरोसा नहीं है तो उस ब्रीडर के पास मत जाइए, दूसरे ब्रीडर के पास जाइए, किसी फ्रेंड ने लिया हो, कोई आसपास में अच्छी शॉप हो जहाँ से ज़्यादातर लोग पेट खरीदते हैं, एडॉप्ट करते हैं, वहाँ पर चेक कीजिए। प्योरिटी की वीडियोस मिल जाएगी मेरी, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में साथ साथ आई कार्ड में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हो कि आपके labrador puppy की प्योरिटी कैसे चेक करें। तो सबसे पहले अगर ये चार पाँच हज़ार के फ्रॉड में आपको फंसना नहीं है, ऑनलाइन पेमेंट किसी को बिल्कुल मत कीजिए। कोई बोलेगा कि ऑनलाइन कर दो डिलीवर कर दूंगा, तो आपको वो फेक बोल रहा है, आपके साथ धोखा कर सकता है। तो ये चार पाँच हज़ार के लैब्राडोर ख़रीदने के चक्कर में आपके साथ फ्रॉड हो सकता है, इसलिए मैंने आपको ये टिप दी। अब बात करते हैं अगर आपको एक Labrador retriever लेना है किसी भी अच्छे पेट शॉप से या फिर लोकल पेट शॉप से, तो आपको कितने में मिलेगा। तो एवरेज आपको एट थाउजेंड से लेके सेवनटीन थाउजेंड के बीच में कोई भी लोकल पेट शॉप से आपको Labrador retriever मिल जाएगा। अब आप सोचोगे कि मैंने कैसे इसकी प्राइस बता दी, तो जो Labrador retriever की प्राइस है वो डिपेंड करती है आप कहाँ से लेते हो और किससे लेते हो। अलग अलग स्टेट में अलग अलग प्राइस हो सकती है, लेकिन मैंने जो बताया क्राइटेरिया एट थाउजेंड से लेके सेवनटीन थाउजेंड तक, उसके बीच में आपको आराम से एक प्योर डॉग ब्रीड मिल जाएगी किसी भी लोकल पेट शॉप से। अगर आपको कोई इससे ज़्यादा महंगा बोल रहा है लोकल पेट शॉप वाला, तो उस पर बात पे भरोसा मत कीजिए, एकदम सस्ता दे रहा है तो भरोसा मत करें। लेकिन कोई अगर पॉपुलर ब्रीडर हो, रेप्यूटेड ब्रीडर हो, तो वो आपको उसके डॉक्यूमेंट्स भी साथ में देते हैं। कई बार जो शो लाइन के डॉग ब्रीड होते हैं, डॉग शो में यूज़ किए हुए डॉग ब्रीड होते हैं, उनकी ब्रीडिंग कराते हैं, उनके जो पपीज़ होते हैं वो भी उनके जैसे ही दिखते हैं या फिर जेनेटिक्स के कारण उनके जैसे ही हेल्दी होते हैं। तो कई बार इसके चलते भी जो ब्रीडर है वो पैसे काफ़ी ज़्यादा ले लेते हैं। तो किसी रेप्यूटेड ब्रीडर से लेते हो तो वो आपसे चार्ज कर सकता है सेवनटीन थाउजेंड से लेके फिफ्टी या फोर्टी फाइव थाउजेंड तक, इसके बीच में वो आपको चार्ज कर सकता है। तो ये डॉग ब्रीड की डिपेंड करेगा कि अब वो ब्रीडर कैसा है, वो कौन सी डॉग ब्रीड दे रहा है, क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। अब Labrador retriever इंटेलिजेंट है ही इतने, वो कोई भी जो टास्क है वो कर लेते हैं। काफ़ी सारे रेस्क्यू मिशंस में ये डॉग ब्रीड यूज़ होते हैं, पुलिस में, मिलिट्री में यूज़ होते हैं। इसलिए आप समझ सकते हो कि डॉग ब्रीड कितने इंटेलिजेंट है। टॉप इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड में से भी ये एक डॉग ब्रीड है। अगर आपके घर में बेबीज़ हो तो वो उनके साथ भी अच्छे से रह सकता है, लेकिन आपको एक चीज़ याद रखनी कि इनको बचपन से उनके साथ सोशलाइज़ कराना और किसी बड़े का होना तब ज़रूरी है। मंथली एक्सपेंसेस में सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ वैक्सीनेशन और डिवॉर्मिंग का खर्चा। अब वैक्सीनेशन आपको जो इनिशियली आपको करनी पड़ती है वो आपको मंथली हो सकती है, फिर जो भी डेट आती है उस हिसाब से होगी, तो उसका चार्ज हो सकता है आपका 800 से लेके 1500 के बीच में। पहले वैक्सीनेशन शेड्यूल के हिसाब से होंगे कि एक महीने बाद जो भी होगा डॉक्टर आपको एक वो बुक दे देगा, उसके हिसाब से आपको regularly time to time vaccination करानी है, तब आपका थोड़ा खर्चा होगा। लेकिन उसके बाद आपका ईयरली वैक्सीनेशन आ जाएगा डॉग ब्रीड के लिए, सिर्फ साल में एक बार देना है, तब आपका इतना खर्चा नहीं होगा। बात करूँ डिवॉर्मिंग की, तो डिवॉर्मिंग की टैबलेट्स आपको आराम से 80 से लेके 150 रुपीज़ में मिल जाएगी, ये ज़्यादा महंगी नहीं होती। अब बात करते हैं अगर आप उनको मंथली फूड देते हो, अगर आप कोई स्टैंडर्ड फूड देते हो उन्हें, तो उसका प्राइस का खर्चा आ सकता है मंथली आपको 2 से तीन हज़ार, और अगर प्रीमियम फूड देते हो तो 4 से पाँच हज़ार। कुछ चीज़ें जो होती है हम रेगुलरली नहीं लाते, जैसे कि उनके लिए बेल्ट हो गया, बेड हो गया या फिर टॉयज़ हो गए, तो वो रेगुलरली नहीं खरीदते हम, इसलिए उसकी प्राइस मैंने इसमें मेंशन नहीं की। ग्रूमिंग में आपको इसमें खर्चा हो सकता है, उनका ऑन एन एवरेज आप थाउजेंड रुपीज़ रख सकते हो। तो ये खर्चा आ सकता है आपके लेब्राडोर पे अगर आप उन्हें एडॉप्ट कर रहे हो तो। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए।